दोस्तों नमस्कार, जय माता की। संजय बोल रहा हूँ। आशा करता हूँ कि आप सभी कुशल मंगल होंगे। ग्रहफल राशिफल के जो 26 हालात हैं उसकी सीरीज में आज ये मेरी दूसरी वीडियो है। पहली वीडियो हमने बनाई थी जब 35 साला और 36 साला चक्र दोनों को कनेक्ट करके हमने एक घर में ग्रह निकाला था जिसके उस वर्षफल के उपाय बनते हैं। अब इसमें हम जो ग्रहफल राशिफल की जो दूसरी ग्रहफल राशिफल की जो नई हालात है, जो कि चौथी हालात है, उसमें पहले और बाद के घरों के ग्रह उनको आपस में कनेक्ट करके जो उपाय बनाए जाते हैं वर्षफल में, तो उसको हम देखेंगे इस तरीके से या इस मेथड में। पहले हम समझते हैं पहले और बाद के घरों के ग्रह की परिभाषा क्या है। ये समझना बहुत जरूरी है क्योंकि इसमें भी बहुत लोगों में कंफ्यूजन देखा गया है। इसमें दो चीजों को कनेक्ट करना है मित्रों। अब पहले घरों की परिभाषा ये कहीं नहीं लिखी और आप इसमें देख रहे हैं, मैंने लाल किताब से पन्ना उठाया है कि एक से छह तक के ग्रह पहले घरों के ग्रह होंगे, सात से बारह तक के ग्रह बाद के घरों के ग्रह होंगे। ऐसा कहीं नहीं लिखा हुआ। इसमें लिखा हुआ है कि दृष्टि और एक दो तीन हद बारह की तरतीब से जो घर या खाने पहले आ जावें उनमें बैठे हुए ग्रह पहले घरों के ग्रह होंगे। अब इसमें दो कंडीशंस मित्रों जोड़ी गई हैं। नंबर एक कंडीशन है दृष्टि और दूसरी कंडीशन है मित्रों कि वो गिनती में पहला होना चाहिए, यानी कि पहले घर का ग्रह होना चाहिए। अब हम इस टेबल को लेके पहले और बाद के घरों को पहले परिभाषित करते हैं और फिर उनको लेके ग्रहफल राशिफल बना के कैसे उपाय बनाए जाते हैं उसके बारे में चर्चा करेंगे। ये आप चार्ट सामने देख रहे हो, इसमें कुछ ग्रहों को मैंने एक से बारह तक के घरों में लगा दिया है। अब वो सामान्यतः सारे मैंने उच्च के ग्रह लगा दिए, जो भी उच्च के ग्रह बनते हैं सबको इन घरों में अपने अपने घरों में लगा दिया मैंने। तो अब इसमें कैसे डिसाइड करेंगे कि कौन किसके लिए पहले घर का ग्रह है, कौन किसके लिए बाद के घर का ग्रह है। हम शुरू करते हैं सूर्य से। सूर्य बैठा है खाना नंबर एक में। सूर्य बैठा है खाना नंबर एक में। अब इसमें दो कंडीशन जो बताई गई है कि दृष्टि और एक दो तीन की तरतीब यानी कि गिनती। अब सूर्य देख रहा है अपने से सातवें खाने को, तो यानी कि सूर्य के लिए जो सामने सातवें खाने में बैठा हुआ ग्रह है वो ही बाद का ग्रह होगा। तो सूर्य अगर पहले घर का ग्रह है तो उसके लिए शनि बाद के घर का ग्रह हो गया और शनि के लिए सूर्य पहले घर का ग्रह हो गया। इसी तरह से हम देखेंगे बृहस्पति और मंगल में। अब ये दृष्टि से मिल रहे हैं आपस में और गिनती में बृहस्पति चौथे घर का मालिक है, चौथे घर में बैठा है और मंगल दसवें घर में बैठा है, तो यानी कि मंगल बाद के घर का ग्रह हो गया।
और बृहस्पति पहले घर का ग्रह हो गया। इसी तरह से मित्रों कनेक्ट करते हैं हम आठ और दो को। अब आठवीं में अगर कोई भी प्लेनेट बैठा है, मान लीजिए केतु को आठ में बिठा दीजिए यहाँ पे, तो आठ से दृष्टि दो पे जाती है, तो इसमें पहले घर का ग्रह और बाद के घर का ग्रह कौन हुआ? शायद आप इसमें कंफ्यूज हो गए, लेकिन कंफ्यूजन की बात नहीं है, दोनों कंडीशन मैच करनी है। पहली कंडीशन में बोला है कि दृष्टि से वो ग्रह मिल रहे हैं कि नहीं मिल रहे हैं। अब दृष्टि से तो केतु और चंद्रमा आपस में मिल रहे हैं, क्योंकि केतु चंद्रमा को देख रहा है, तो दृष्टि वाला रूल फलित हो गया यहाँ पे। दूसरा गिनती देखनी है, एक दो तीन तरतीब, यानी कि चंद्रमा दूसरे नंबर पे है, चंद्रमा का दूसरा घर है और केतु का आठवां घर है, तो पहले घर का कौन हुआ? पहले घर का चंद्रमा हुआ, बिल्कुल आपने सही समझा, और केतु बाद के घर का ग्रह हुआ। तो इसमें दृष्टि का संबंध बन रहा है, बस हमें इतना देखना है। हमें यह नहीं देखना कि दृष्टि आठ से दो में जा रही है इसलिए आठ वाला पहले घर का ग्रह हो गया, नो, आठ वाला बाद के घर का ग्रह होगा क्योंकि आठ नंबर दो के बाद आता है। इसी तरह से हम देखते हैं, और इसमें सिर्फ सातवीं ही दृष्टि नहीं है मित्रों कि आमने सामने के घरों में हो, सातवीं दृष्टि नहीं है सौ परसेंट वाली, इसमें दृष्टि योग चंद्र और बुध के बीच में भी बनेगा, यानी कि चंद्रमा दूसरे घर में बैठा है और बुध छठे घर में बैठा है और दृष्टि दूसरे से छठे घर को जाती है, तो इसलिए चंद्रमा पहले घर का ग्रह हुआ और बुध बाद के घर का ग्रह हुआ मित्र। इसी तरह से हम देखेंगे कि बुध और शुक्र के बीच में बुध छठे घर में बैठा है और शुक्र बारहवें घर में बैठा है, तो यानी कि शुक्र बाद के घर का ग्रह हुआ और बुध पहले घर का ग्रह हुआ। अब राहु की स्थिति समझिए आप, राहु के लिए बाद के घरों के ग्रह कौन से हैं? क्योंकि तीसरे खाने से दृष्टि ग्यारहवें पे भी जाती है और नौवें पे भी जाती है। ग्यारहवें में इस समय कोई ग्रह नहीं है, मान लीजिए ग्यारहवें में अगर शनिदेव बैठे हैं तो क्या होगा? राहु के लिए शनि और केतु दोनों बाद के घरों के ग्रह हुए और केतु और शनि दोनों के लिए राहु पहले घरों का ग्रह हुआ।
अब वैसे तो सूरज एक में है और मंगल दस में है, तो क्या इनके बीच में भी पहले और बाद के घरों के ग्रह का रिश्ता बनेगा? संख्या के हिसाब से तो बन रहा है, लेकिन दृष्टि के हिसाब से नहीं बन रहा। इसलिए खाना नंबर एक में बैठा हुआ सूर्य, इसलिए खाना नंबर एक में बैठा हुआ सूर्य मंगल के लिए पहले घरों का ग्रह नहीं है। इसी तरह से खाना नंबर दस में बैठा हुआ मंगल सूर्य के लिए बाद के घरों का ग्रह नहीं होगा। तो ये भी इसमें आप ध्यान दीजिएगा। अब हमने पहले और बाद के घरों के ग्रहों का जो रूल है वो तो सीख लिया। अब इसका करें क्या, इसको प्रयोग कैसे करें? तो इसको प्रयोग करने के लिए ये जो सामने ग्रहफल राशिफल का जो नियम लिखा हुआ है, नियम नंबर चार, इसका हम प्रयोग करेंगे और इसको समझेंगे, क्योंकि ये ही पहले और बाद के घरों की जो प्रैक्टिकल इम्प्लीमेंटेशन है आपकी कुंडली में, उसको फलित करता है। अब कैसे करेगा कि जो यहाँ लिखा हुआ है कि पहले घरों का ग्रह राजा होगा और बाद के घरों का ग्रह वजीर होगा, यानी कि पहले घरों का ग्रह जो होता है वो ग्रह फल होगा और बाद के घरों का ग्रह राशिफल होता है। अब इसको पढ़ते हैं चार नंबर को कि एक दो तीन की तरतीब से पहले घरों के ग्रह जबकि वो अपनी जगह से मिले हुए हों। ये शब्द पे ध्यान देना मित्रों, कुछ लोग इसको हिले हुए हों बोलते हैं, ये हिले हुए हों नहीं है, ये मिले हुए हों है। और इसका मतलब क्या हुआ कि वो ग्रह वर्षफल में वहीं आएगा जहां नेटल चार्ट में, यानी कि लगन कुंडली में था। इसलिए इसको कहा गया कि वो अपनी जगह से मिले हुए हैं, यानी कि वहीं पे आए वो जहाँ पे वो वर्षफल, जहाँ पे वो लगन कुंडली में था। और दूसरे जो राशिफल वाले कॉलम में क्या लिखा हुआ है, बाद के घरों के ग्रह जबकि वो अपनी मुकर्रर जगह से चलकर किसी दूसरी मुकर्रर जगह पे पहुंच जाएं। इसका क्या मतलब हुआ कि जो बाद के घरों का ग्रह है मित्रों, जो राशिफल का होता है, वो अपनी उसी मुकर्रर जगह पे न आए जिस पे कि वो लगन चार्ट में था, तभी इस सूत्र का हम प्रयोग करेंगे। यानी कि मान लीजिए इस टेवे में बृहस्पति पहले घरों का ग्रह है और मंगल बाद के घरों का ग्रह है। जब वर्षफल चार्ट बनेगा इस जातक का, ये हो गया लगन चार्ट और ये हो गया वर्षफल चार्ट। मान लीजिए किसी आयु के किसी दौर में बृहस्पति चौथे घर में ही आ जावे और मंगल दसवें में न आवे, यानी कि मंगल कहाँ आए, किसी ऐसे घर में आ जाए जहाँ पे कि वो खराबी करता हो। मान लीजिए आठ में आ जाए या मंगल छः में आ जाए, ठीक है कि नहीं। तब इस रूल का प्रयोग करते हुए हम ग्रहफल राशिफल का सिद्धांत लगाएंगे और करेंगे, लगाएंगे कैसे कि अब किसको किस में लगाना, कि जो ग्रहफल का ग्रह होता है यानी कि बृहस्पति और मंगल हो गया राशिफल का, तो राशिफल वाले के पक्के घर में, राशिफल वाले के पक्के घर में ग्रहफल वाले को लगाना। अब मंगल का पक्का घर कौन सा है मित्रों, खाना नंबर तीन। तो यानी कि अगर इस वर्षफल में बृहस्पति चार में आ जाए और मंगल छः में आ जाए तो हम मंगल तीन के उपाय दे के इस जातक को निजात दे सकते हैं। लेकिन सिर्फ मंगल तीन के ही उपाय बनेंगे या सिर्फ इसी कॉम्बिनेशन को लेके उपाय बनेंगे, ऐसा नहीं है। ये सिर्फ आपके पास एक और टूल है, एक और यूटिलिटी है जिसका प्रयोग करके आप उपाय बना सकते हो। ऐसा नहीं है कि सिर्फ ये ही यूटिलिटी है, क्योंकि ग्रहफल राशिफल के आपने देखा छब्बीस सिद्धांत हैं। ग्रहफल राशिफल की पहली हालात, दूसरी हालात और भी कई नियम है लाल किताब में, जिनमें ये एक नियम है पहले और बाद के घरों के ग्रह वाला, जिनमें ये भी एक नियम है जिसका प्रयोग करके आप उपाय बना सकते हो। और इसी तरह से अब इसमें मान लीजिए हम ले लीजिए चंद्र और बुध के बीच में, क्योंकि चंद्र और बुध के बीच में जैसे हमने बात की कि दृष्टि है। अब फिर से वर्षफल में अगर चंद्रमा दो में ही आ जाए और बुध किसी ऐसे खराब घर में आ जाए, मान लीजिए बुध बारह आ गया उस जातक का, अब बुध बारह खराब होता है तो यानी कि हमें पता है कि चंद्रमा और बुध के बीच में लगन चार्ट से एक रिश्ता बन के आ रहा है, जिसको कि पहले और बाद के घरों के ग्रहों का रिश्ता कहते हैं। उस हिसाब से चंद्रमा ग्रहफल का हुआ और बुध राशिफल का हुआ। लेकिन क्योंकि मैंने आपको बताया चंद्रमा कभी भी ग्रहफल नहीं होता, तो इसका मतलब अब इनमें रिश्ता फ्लिप हो जाएगा, रिवर्स हो जाएगा, यानी कि अब चंद्रमा राशिफल हुआ और बुध ग्रहफल हो गया। अब किसी भी तरह की अगर कोई समस्या बुध की वजह से आ रही है तो हम बुध को चंद्रमा के चौथे घर, क्योंकि राशिफल वाले के पक्के घर में रखना है, ग्रहफल वाले को राशिफल वाले के पक्के घर में रखना है, तो हम बुध चार के उपाय देंगे, क्योंकि बारहवें घर में बुध ग्रहफल का है तो बारह के बुध के उपाय नहीं बनते। लेकिन पहले और बाद के घरों के ग्रहों का तरीका हम यूज़ करके बुध चार के उपाय बनेंगे मित्रों इस जातक की इस स्थिति में। तो ये दो उदाहरण मैंने दिए। इसमें अगर सूर्य मान लीजिए किसी वजह से, जैसे कि इसमें आप इसी में ले लीजिए इसी उदाहरण में कि सूर्य एक में है और शनि सात में है, तो अब इनमें पहले और बाद के घरों के ग्रहों का रिश्ता तय हो गया। सूर्य ग्रहफल का है और शनि राशिफल का होता है। तो अगर वर्षफल में कभी सूर्य पहले ही घर में आ गया और शनि किसी खराब घर में आ गया, मान लीजिए शनि छः में आ गया, शनि तीन में आ गया, तो अब हम सूर्य को शनि के पक्के घर यानी कि खाना नंबर दस में लगा के शनि की उस तीसरे या छठे घर की बुराई को न्यूट्रलाइज कर सकते हैं इस तरीके को यूज़ करके। लेकिन सिर्फ यही तरीका होगा ऐसा नहीं है, और भी बहुत टूल्स हैं जिनको आप यूज़ कर सकते हो। और अगर इसके उलट हो जाए कि मान लीजिए इस टेवे में वर्षफल में, वर्षफल की बात कर रहे हैं मित्रों, वर्षफल में हम लगन टेवे की बात कर रहे हैं, सॉरी, लगन टेवे में अगर पहले घर में शनि बैठा है और बाद के घर में सूर्य बैठा है, तो अब इनके बीच में पहले और बाद के घरों के ग्रहों का रिश्ता तो तय हो गया कि शनि पहले घरों का ग्रह है और सूर्य बाद के घरों का ग्रह है, लेकिन सूर्य कभी भी राशिफल नहीं होता, ये ध्यान रखना पड़ेगा आपको मित्रों। और इसलिए अब इसमें रिश्ता फ्लिप हो गया, तो शनि राशिफल हो गया और सूर्य ग्रहफल हो गया, यानी कि शनि के पक्के घर खाना नंबर दस में रख के हम शनि के उपाय करेंगे। अब एक और स्थिति मित्रों बन सकती है और इस स्थिति को डिस्कस करना बहुत ज़रूरी है कि मान लीजिए मंगल लगन कुंडली में चौथे घर में है और बृहस्पति दसवें घर में है।
और वर्षफल में मंगल तो चार में ही आ जाएगा, बृहस्पति किसी खराब घर में आ जी आ जाए, मान लीजिए कि GURU3 में आ जाए या छः में आ जाए या सात में आ जाए, तो अब क्या करेंगे इस स्थिति में? क्योंकि मंगल पहले घरों का ग्रह है जो उसी घर में आ गया और बृहस्पति बाद के घरों का ग्रह है जो कि उस घर में यानी कि दसवें खाने में ना आके कहीं और आके और ख़राब होके बैठ गया। अब बृहस्पति की खराबी को मंगल और बृहस्पति का ये जो रिश्ता लगन कुंडली से पहले और बाद के घरों के कंसेप्ट से बन के आया है, अब हम उसको यूज़ करना चाहते हैं। तो अब मंगल जो ग्रहफल वाला है उसको राशिफल वाले बृहस्पति के पक्के घरों में लगाएँगे। अब बृहस्पति के पक्के घर कौन-कौन से हैं? दूसरा घर भी है, पांचवा है, नौ है, ग्यारह है, तो बारह है। तो अब क्या करें, अब कौन से घर में लगाएँ मंगल को? तो ये हमें अपने विवेक से और वस्तु स्थिति को जानते हुए कि जातक की उम्र के दौर में कौन से घर से रिलेटेड प्रॉब्लम है, कौन से घर से संबंधित समस्या है मित्रों, क्या उसको अपनी घर गृहस्थी की समस्या है, क्या उसको बारहवें घर से रिलेटेड समस्या है, क्या उसको अपने पूर्वजों या अपने भाग्य से रिलेटेड कोई समस्या चल रही है, या अपने आमदनी आय को लेकर समस्या चल रही है, या घर परिवार को लेकर समस्या चल रही है, बच्चों को लेकर समस्या चल रही है, तो उस हिसाब से मंगल को बृहस्पति के उस पक्के घर में रख के हम उपाय देंगे। अगर बच्चों को लेकर समस्या है तो फिर हम मंगल पाँच के उपाय दे देंगे। अगर आय से संबंधित समस्या है तो फिर हम मंगल ग्यारह के उपाय देंगे उस जातक को। अगर बृहस्पति खराबी कर रहा है किसी तरह की, तो ये हमें ध्यान देना होगा मित्रों। ये अगर हम ध्यान नहीं देंगे तो इसमें हमें अपना विवेक या हमारी अपनी नॉलेज है वो यूज़ करनी पड़ेगी और दूसरे परम्यूटेशन कॉम्बिनेशंस को लगा के और फिर ही स्पेसिफिक भाव के मंगल का उपाय बनेगा हमारा। तो आशा करता हूँ कि ये आपको थोड़ा क्लियर हो रहा होगा। अब नीचे की ये पंक्ति पढ़ते हैं क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है पढ़ना, इसको समझना बहुत ज़रूरी है कि आमतौर पर वर्षफल के हिसाब से तख्त पर आ जाने वाला राजा बनता है और राशि नंबर के हिसाब से बोलने वाला वजीर होता है। ये तो राजा और वजीर का रिश्ता है, ठीक है, हमें समझ में आता है कि जो ग्रह तख्त पे आया यानी कि अपने या तो उसका दौरा चल रहा है पैंतीस साल में तो वो तख्त पे आता है, या फिर वो पहले घर में आ गया, लगन में आ गया तो भी वो राजा होता है ग्रह। लेकिन अगर ऐसे राजा और वजीर की कुंडली के पहले और बाद के घरों के होने का सवाल भी साथ में खड़ा हो जावे, यानी कि एक ग्रह जो तख्त पे आया है वो राजा है और दूसरा उसका वजीर है, परंतु लगन कुंडली में उनमें दूसरा रिश्ता बन रहा है कि एक उनमें से वजीर है और दूसरा उनमें राजा है। तो फिर किसको हम प्रायोरिटी देंगे? जो पहले और बाद के घरों के ग्रह के तरीके के हिसाब से, इस मेथड के हिसाब से जो ग्रह फल राशिफल बन रहे हैं, हम उनको प्रायोरिटी देंगे। इस लाइन में हमें ये समझाया गया है। तो अगर ऐसा कोई कॉन्ट्राडिक्शन आ जाए तो फिर हम इस मेथड को, इस मेथड से जो ग्रहफल राशि रहे हैं उनको हम प्रायोरिटी देंगे, इसमें इतना समझाया गया है। तो मित्रों, ये है ग्रहफल राशिफल का जो चौथा सिद्धांत, उसको लेके वर्षफल में जब वो ग्रह अपने उस रिश्ते को लेके और इस रूल के हिसाब से ग्रहफल राशिफल के बन के आ जाएं या इस रूल के हिसाब से ग्रहफल राशिफल के बन के वर्षफल में आ जाएं और खराबी कर रहे हों, तो उनके उपाय किस प्रकार से होंगे, ये उसका खाका मैंने आपके सामने खींचा। आशा करता हूं कि ये आपको समझ में आया होगा। ग्रहफल राशिफल की इस सीरीज़ में ये दूसरी नहीं मित्रों, ये तीसरी वीडियो है, क्योंकि पहली वीडियो में जन्म वक्त और जन्मदिन के ग्रह की ऑलरेडी बना चुका हूं और पिछले हफ्ते मैंने जो 35 साला और 36 साला को कनेक्ट करके उपाय बनाने की तर, जो तरीका आपको समझाया, और ये तीसरा तरीका है। तो इसी तरह से इस सीरीज़ में हम जब ये सारे कवर कर लेंगे तो आप देखोगे कि आपकी प्रेडिक्शंस में या आपके उपाय में जो सटीकता आएगी, जो क्वालिटी इम्प्रूवमेंट होगा और जो उसके पीछे आपको एक टेक्निकल बैकिंग समझ में आएगी कि हाँ, मेरा उपाय इसी ग्रह के इसी घर का बनेगा। फिर उसमें तुक्केबाजी या हवाबाजी नहीं चलेगी कि बंदे से सिम्टम पूछे और हमने उसी घर के उसी ग्रह के उपाय चिपका दिए। तो ऐसा भी लोग करते हैं, ठीक है, उनकी अपनी तरीका है, सबका अपना अपना शिफा होता है। लाल किताब ने सबको अलग अलग ढंग से अपना आशीर्वाद दिया हुआ है, तो हम इसको टेक्निकल ढंग से समझ रहे हैं। अगर आपका कोई सवाल हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा और अपने और मित्रों के साथ भी इसको साझा कीजिएगा मित्रों, क्योंकि ग्रहफल राशिफल पे बहुत कम मटेरियल सोशल मीडिया पे, यूट्यूब वगैरह पे है। तो ये हम सबका फ़र्ज बनता है कि जो विद्यार्थी लाल किताब को सीख रहे हैं या ढंग से सीखना चाहते हैं तो उनके लिए ये थोड़ी सी सहायता मेरी अपनी सेवा है और आप लोग अपने ढंग से सेवा कीजिए। जय माता दी, जय सिया राम। आप सभी प्रसन्न रहें, खुश रहें, आबाद रहें। फिर मिलें।